हेलो दोस्तो, स्वागते आपका हमारे चैनल इंडियन अफेर्स पर दोस्तो इस बात से तो आप सब अगरी करती होंगे कि एक फेमस परसनालिटी होना कोई आसान बात नहीं है ऐसा इसी लिए है क्योंकि जब भी कोई फेमस होता है तो उनकी प्राइवसी तो मानो एक तरही से खतम ही हो जाती है उनकी लाइफ में हो रही कोई भी चीज मीडिया रिपोर्ट्स में बाहर आकर पब्लिक तक आ जाती है फिर चाहे वो चीज अच्छी हो या फिर बुरी अक्सर तो जो बात मेडिया रिपोर्ट्स के तरू पब्लिक तक आती है वो सच भी नहीं होती और सर्फ रूमर्स होते है लोग इन फेमस परसनालिटी से जुड़ी किसी भी न्यूस की वैलिरिटी तक भी चेक नहीं करते और सब कुछ सच मान लेते हैं इसी के चलते पिछले कुछ टाइम से पाकिस्तानी क्रिकेटर शोईब मलिक और इंडियन टैनिस प्लेयर सानिया मिर्जा उनके डिवोस रूमर्स को लेकर हेडलाइन्स में बने हुए हैं एसी कई सारी सोर्सेस हैं जो ये कहते हैं कि दोनों की डिवोस की न्यूद सच हैं तो वही ऐसी भी कुछ सोर्सेस हैं जो ऐसे सारी खबरों को जूट बताते हैं लेकिन रेसेंटली अपने डिवोस और सेपरेटिंग रूमर्स के बीच शोईब मलिक अपने बेटे के साथ हैंगाउट करते हुए दिखे और उसे अपनी लैंबरगिनी में ड्राइव पर ले जाते हुए भी दिखे शोईब ने खुद अपनी सोशल मीडिया हैंडल पर अपने बेटे के साथ ये प्रेशियस मुवमेंट स्पेंड करते हुए फोटोस डाली ये फोटो अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर पोस्ट करते हुए शोईब ने कैप्शन में लिखा कि लंका प्रेमियर लीग के लिए फ्लाइ करने से पहले गुट फादर सन टाइम और लॉंग ड्राइव बाइदवे ड्राइव के दौरान हमने सीट बेल्स पहनी हैं मेक शूर आप सब अपनी सीट बेल्स फास्टन कर ले शोईब की ये फोटो पोस्ट करने के बाद लोगों ने जिस चीज को नोटिस किया वो ये था कि इन फोटोस में सानिया मिर्जा नहीं थी जैसे ही फैन्स ने ये देखा उन्होंने फिर से इस बात पर स्पेकुलेशन लगानी शुरू कर दी कि सानिया साथ क्यों नहीं है फैन्स फोटो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके दोनों के सेप्रेशन की न्यूज जूट होने के लिए भी पूछ रहे थे इससे पहले भी फैन्स की कान्फ शोइब मलिक सानिया मिर्जा जल्दी अपना खुद का एक रियालिटी शो शुरू कर रहे हैं जिसका नाम होनी वाला है दमलिक मिर्जा शो इस शो में दोनों अपनी परसनल लाइफ और अपनी लव स्टोरी के बारे में खुलकर डिसकस करेंगे अब क्या सच है और क्या शोइब मलिक और सानिया मिर्जा ही जानते हैं लेकिन आपको इस बारे में क्या लगता है हमें जरूर बताईए और ऐसी न्यूस के लिए चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए